जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल edunotes click पर। देखिए दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल में देख ही रहे हैं, SECL recruitment 2022 कोलफील्ड में नौकरी करने का सुनहरा मौका। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल SECL जो साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड है दोस्तों छत्तीसगढ़ में, जिसका हेड हेड क्वार्टर की मैं बात करूँ तो बिलासपुर में स्थित है, के तरफ से दोस्तों फाइनली यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है जारी कर दिया गया है। चलिए दोस्तों, वीडियो को देरी ना करते हुए देखते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर यह जो नोटिस है वह कोलफील्ड की जो SECL की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है दोस्तों, यहाँ बात करें तो देखिए यहाँ पर साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड, मानव संसाधन विकास विभाग, इंदिरा विहार, बिलासपुर, जो कि छत्तीसगढ़ में स्थित है। दोस्तों यह जो वैकेंसी है वह इस वैकेंसी में ऑल इंडिया से छत्तीस जो भारत के जितने भी स्टेट हैं वो वहाँ के सभी कैंडिडेट जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यह जो नोटिफिकेशन है दोस्तों, यह 29 नवंबर को पब्लिश कर दी गई है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा पोस्ट आई हुई है। यहाँ पर 1532 पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है। देखिए दोस्तों, यह जो नोटिफिकेशन आई है यह ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए है दोस्तों, जो कि एक साल की ट्रेनिंग कराई जाती है कोलफील्ड के द्वारा। जितने भी जो गवर्नमेंट संस्थान है, इंस्टीट्यूट है, उनके द्वारा यहाँ पर एक साल की जो है दोस्तों ट्रेनिंग के लिए, जिसे 1961 के एक्ट के अंतर्गत, 1961 के अंतर्गत यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक्ट 1961 के अंतर्गत यह जो ट्रेनिंग जो है कराई जाती है। इसमें देखिए दोस्तों बहुत, इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। देखिए दोस्तों, ये इस ट्रेनिंग को एक साल करने के बाद जो है जितने भी जो संस्थान है, जैसे कि आप कोल फील्ड से अप्रेंटिसशिप करेंगे तो वहाँ जो है आपको आरक्षण दिया जाता है और उसके बेस पे आपको जो है ज्वाइनिंग दी जाती है। चलिए दोस्तों, पोस्ट नेम की यहाँ पर मैं बात करूँ और कैटेगरी वाइज पोस्ट की बात करें यहाँ पर, तो नेक्स्ट देखिए दोस्तों, यहाँ पर कैटेगरी ट्रेड ऑफ अप्रेंटिसेस, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो ग्रेजुएट इन माइनिंग इंजीनियर वाले हैं उनका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करूं तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर टोटल 200 पोस्ट यहाँ पर दिया गया है। और कैटेगरी वाइज बात करें तो यहाँ पर देखिए जनरल वालों को 100 पोस्ट दिया गया है, ओबीसी वालों को 26, एससी कैटेगरी वालों के लिए 28, एसटी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर 46 पोस्ट है दोस्तों। फिर नेक्स्ट मैं यहाँ पर बात करूँ graduate apprentice, graduate in electrical engineer वालों के लिए, तो यहाँ पर जनरल वालों के लिए देखिए दोस्तों 83 पोस्ट है।
टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखिए दोस्तों तिरासी है यहाँ पर। कैटेगरी वाइज बात करूँ जनरल वालों को यहाँ पर चालीस दिया गया है, ओबीसी के लिए ग्यारह, एससी वालों के लिए बारह, एसटी वालों के लिए उन्नीस पोस्ट। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पोस्ट मैं बात करूँ यहाँ पर ग्रेजुएट इन मैकेनिकल इंजीनियर वालों के लिए, तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो तिरपन पोस्ट दिए गए हैं। जनरल वालों के लिए छब्बीस, ओबीसी के लिए सात, एससी वालों के लिए आठ और एसटी वालों के लिए यहाँ पर बारह पोस्ट दिए गए हैं। फिर नेक्स्ट दोस्तों मैं यहाँ पर category wise trade of apprentices की बात करूँ तो ग्रेजुएट इन सिविल इंजीनियर वालों के लिए यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट छियालीस रखा गया है, जिसमें कैटेगरी जनरल कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर तेईस, ओबीसी के लिए छः, एससी वालों के लिए छः और एसटी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर ग्यारह। और फिर नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए डिप्लोमा इन माइनिंग इंजीनियर या फिर diploma in mining and mines surveying post के लिए यहाँ पर देखिए दोस्तों सबसे ज़्यादा पोस्ट इसी के लिए है, ग्यारह सौ पचास पोस्ट है यहाँ पर, जिसमें से पाँच सौ छिहत्तर पोस्ट आपके जनरल कैटेगरी वालों के लिए है और ओबीसी वालों के लिए एक सौ उनचास पोस्ट रखा गया है और एससी एससी कैटेगरी वाले वालों के लिए यहाँ पर एक सौ इकसठ सीट जो है रखा गया है और एसटी कैंडिडेट वालों के लिए यहाँ पर दो सौ पैंसठ सीट जो है आरक्षण किया गया है। फिर देखिए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो कैंडिडेट को यहाँ पर देखिए four year degree in relevant branch of engineering for graduate apprenticeship and three year diploma in mining engineer या फिर mine surveying for technician apprenticeship or equivalent qualification granted by institution organised by the government. कहने का अर्थ यह है दोस्तों कि इसमें देखिए जो फोर ईयर डिग्री होते हैं, जैसे आप बी करते हैं, बी के अंतर्गत जो भी आपका ब्रांच है, पोस्ट तक की बात करें यहाँ पर माइनिंग इंजीनियर की, माइनिंग इंजीनियर की, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की, मैकेनिकल इंजीनियर की, सिविल इंजीनियर की, इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपका फोर ईयर यानी आपका बी होना चाहिए, बी बी टेक होना चाहिए। फिर देखिए दोस्तों जिनके पास जो है थ्री वर्षीय डिप्लोमा है, जिसे हम पॉलिटेक्निक कहते हैं, तो पॉलिटेक्निक के यदि आपका है थ्री साल का, तो आप दोस्तों यहाँ पर माइनिंग इंजीनियरिंग या फिर mining surveyor surveying for technician के लिए आज दोस्तों आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए आप जो है कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप 19 दिसंबर 2022 रात रात के 12 बजे से पहले दोस्तों आप अप्रेंटिस के लिए आवेदन कर सकते हैं। ग्रेजुएट जो अप्रेंटिस है उसके लिए जो है आप अप्लाई जो है कर सकते हैं।
फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की मैं बात करूँ यहाँ पर एप्लीकेशन प्रोसेस की, तो यहाँ पर देखिए go to official website of W W M H R D N A T S dot government dot in. इस लिंक में दोस्तों जैसे आप जाएंगे उसके माध्यम से आप जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन जो है कर पाएंगे। फिर नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करूँ तो जो भी आपका फोर वर्षीय डिप्लोमा डिग्री है या फिर डिप्लोमा है या फिर थ्री वर्षीय, उसके दोस्तों जो परसेंट होते हैं उसके मेरिट अनुसार जो है आपका सिलेक्शन होनी रहती है। मेरिट बेस पे दोस्तों आपकी जो है शॉर्ट लिस्टिंग यहाँ पर होनी रहती है। फिर नेक्स्ट देखिए दोस्तों यहाँ पर टॉपिक दिए गए हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो दोस्तों इसके लिए भी डेट जो है इनके द्वारा पहले से निर्धारित कर दी गई है। आपकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होनी है वो 9 जनवरी 2023 से लेकर 30 जनवरी 2023 तेईस तक दोस्तों यह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस जो है चलने वाली है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक की बात करूँ तो यहाँ नोट करके दिया गया है। पहला टॉपिक में देखिए दोस्तों यहाँ पर देखें तो आपको स्टाइपेंड के रूप में दोस्तों यह यहाँ इसमें इसके अंतर्गत जो है सैलरी जो है दी जाएगी। जैसे जो कैंडिडेट ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करेंगे उनको पर मंथ दोस्तों नौ हज़ार रुपये आपको दिए जाएंगे। फिर जो दोस्तों टेक्नीशियन अप्रेंटिसेस के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए दोस्तों यहाँ पर आठ हज़ार पर मंथ जो है आपको सैलरी सैलरी के रूप में दोस्तों दिया जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, करें और अपने दोस्तों को भी दोस्तों वीडियो को शेयर कर दें ताकि उन्हें भी इसके बारे में पता चल सके। तो चलिए दोस्तों तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।